हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का। बहुत बड़ी भर्ती निकल करके आई है railway में। जी हाँ, railway में बहुत बड़ी भर्ती निकल करके आई है। अगर मैं टोटल सीट की बात करूंगा तो लगभग लगभग आपको चार और दो छः हज़ार से भी ऊपर, छः हज़ार से भी ज़्यादा सीट निकल करके ये रिक्रूटमेंट आई है। और यहाँ पर मैं दो बोर्ड को मिला करके, जी हाँ, एक साउथ सेंट्रल रेलवे जिसको हम लोग दक्षिण मध्य रेलवे के नाम से जानते हैं और एक नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे जिसको हम लोग उत्तर पश्चिमोत्तर रेलवे के नाम से जानते हैं। ये दो रेलवे के जोन में बहुत बड़ी रिक्रूटमेंट है और किसमें कितना कितना सीट है ए टू जेड हम लोग बात करेंगे। नोटिफिकेशन को थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूँ, सबसे पहले ध्यान दीजिए साउथ सेंट्रल रेलवे, जी हाँ, दक्षिण मध्य रेलवे। ये पूरा वीडियो जो है अप्रेंटिसशिप को फोकस करके बनाया गया है। अप्रेंटिसशिप अगर आप करना चाहती हैं railway में तो इसके लिए क्या-क्या करना पड़ेगा वो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। और अप्रेंटिसशिप करने से देखिए बेसिकली मैं आपको बता देता हूं कि अप्रेंटिसशिप का बहुत ज़्यादा बेनिफिट अभी मिल रहा है, खास करके रेलवे के ग्रुप डी के जो भी पोस्ट है उसमें बीस परसेंट तक आपको यहाँ पर प्रेफरेंस दिया जाता है रेलवे के ग्रुप डी वाले पोस्ट में। और अभी इस हिसाब से जिस हिसाब से मेरिट बनी है रेलवे ग्रुप डी का, अगर आपके पास बीस परसेंट का प्रेफरेंस हो और कुछ आपका परफॉर्मेंस बढ़िया हो तो रेलवे ग्रुप डी में जाने का बेहतरीन मौका है। और अगर आपका सपना है ग्रुप डी में जाने का, अगर आप उसके लिए तैयारी कर रहे हैं तो आपको हमारे हिसाब से अप्रेंटिसशिप करना चाहिए। और जनरली क्या क्या एलिजिबिलिटी है वो ध्यान दीजिएगा। तो साउथ सेंट्रल रेलवे में अगर मैं बात करूंगा तो स्टार्ट डेट जो है फॉर्म का तीस दिसंबर से फॉर्म चालू हो चुका है। आप इस फॉर्म को ऑनलाइन के माध्यम से भर सकते हैं। लास्ट डेट की अगर बात करेंगे तो उनतीस जनवरी दो हज़ार तेईस रखा गया। उनतीस जनवरी तक आप इस फॉर्म को भर दीजिए। फॉर्म फी की बात करेंगे तो जनरल ओबीसी के लिए सौ रुपये लग रहा है, ईडब्ल्यूएस के लिए, और अगर एससी एसटी और फीमेल कैंडिडेट है तो उनके लिए एक भी रुपया कोई चार्ज नहीं है। अब वेबसाइट का लिंक मैंने यहाँ पर आपको लिख दिया है W W W dot S C R dot Indian railways dot G O V dot in. इस वेबसाइट पे जाकर के आप अपना रजिस्ट्रेशन कीजिए, रजिस्ट्रेशन करके इस फॉर्म को भर सकते हैं। आगे बात करेंगे इसमें टोटल सीट कितना है तो चार हज़ार एक सौ तीन टोटल सीट निकाली गई है साउथ सेंट्रल रेलवे की तरफ से, दक्षिण मध्य रेलवे की तरफ से। और जिसमें अगर स्टेट की बात करेंगे तो आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु और मध्य प्रदेश, ये सारे स्टेट मिला करके साउथ सेंट्रल रेलवे बनता है, जिसमें ये पूरी भर्ती निकाली गई है चार हज़ार एक सौ तीन। और लगभग लगभग आईटीआई और टेंथ, और ये एजुकेशन होना चाहिए, टेंथ के साथ आईटीआई होना चाहिए। यहाँ पर मैंने आपको एजुकेशन बताया हुआ है, टेंथ प्लस आईटीआई, और कम से कम फिफ्टी परसेंट आपका टेंथ में होना चाहिए और आईटीआई पास होना चाहिए। आईटीआई में कोई भी परसेंटेज रहे वो चलेगा। और जनरली सिलेक्शन जो होगा वो आईटीआई का टेंथ का आपका जो मार्क्स होगा परसेंटेज उसके हिसाब से यहाँ पर होने वाला, जो भी आपका परफॉर्मेंस होगा टेंथ में उसके हिसाब से आपकी मेरिट बनेगी। कोई रिटर्न नहीं है, कोई इंटरव्यू नहीं है। अगर आपका सिलेक्शन होता है इसमें आपको मेल के द्वारा या मैसेज के द्वारा आपको बताया जाएगा। एक छोटा सा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, एक छोटा सा मेडिकल होता है, मेडिकल फिटनेस होता है। अगर वो आप मेडिकली तौर पर फिर फिट हैं तो फिर आप इसमें वर्क कर सकते हैं। एक साल की, दो साल की ट्रेनिंग होती है, कुछ आपको पैसा भी साथ में दिया जाता है। अगर आप, मेरा सजेशन है कि अगर आप इस इस स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आप इस फॉर्म को ज़रूर भरिए, क्योंकि अभी देखिए दूसरे स्टेट में फॉर्म भरना कोई बुद्धिमानी नहीं होगी, और क्योंकि लगभग लगभग सभी स्टेट में नोटिफिकेशन आ रहा है धीरे धीरे। कल मैंने बनाया था कोलकाता डिवीज़न जो खड़गपुर वाले में, उसमें भी आ चुका है। उसमें भी आप अगर उस जोन में आते हैं तो उस जोन में फॉर्म भरिए। अगर इस जोन में आप आते हैं, इस स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आप यहाँ पर फॉर्म भरिए, अपने अपने जोन जोन में फॉर्म भरिए, क्योंकि बहुत बड़ी रिक्रूटमेंट लगभग लगभग चालीस से पचास हज़ार टोटल भर्ती आ रही है। एज की बात करेंगे तो एज मिनिमम 15 से 24 साल एज होना चाहिए, कम से कम 15 साल होना चाहिए। अप्रेंटिसशिप के लिए इतना चल जाता है क्योंकि ये कोई काम नहीं है। अगर एज कट ऑफ की बात करेंगे तो 30 दिसंबर 2022, मतलब 30 दिसंबर 2022 तक आपका 15 साल कंप्लीट होना चाहिए, 24 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर हाँ एस सी एस टी में आप आते हैं तो 5 साल की छूट आपको मिलेगी, ओबीसी को 3 साल की छूट मिल जाती है, विकलांग को 10 साल की मिलती है। अगर एज की बात करेंगे तो 30/12/1998 से लेकर के 30/12/2007 के बीच में, ये दोनों डेट भी चलेगा। अगर जनरल और ओबीसी कैंडिडेट हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, बाकी अगर अदर कैटेगरी के कैंडिडेट हैं तो आप अपने अनुसार निकाल सकते हैं। पाँच पाँच साल की छूट दी जा रही है तो यहाँ पर उन्नीस सौ अंठानवे है, तो अगर एस सी एस टी को पाँच साल की छूट दी जा रही है तो उन्नीस सौ तिरानवे हो जाएगा। इस तरीके से फाइनल कट ऑफ यही रहेगा तीस बारह दो हज़ार सात, ये सबके लिए रहेगा, इससे कम नहीं होना चाहिए, तो पंद्रह साल से कम नहीं होना चाहिए। ये आपको समझ में आ गया। चार हज़ार के लगभग में सीट है, चार हज़ार एक सौ तीन टोटल सीट है यहाँ पर साउथ सेंट्रल रेलवे में। अब दूसरी बात करेंगे दूसरे जोन की, नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे, जिसको उत्तर पश्चिमोत्तर रेलवे के हम लोग नाम से जानते हैं और जिसके अंतर्गत राजस्थान जोन जो है वो आता है, जयपुर। जी हाँ, जयपुर जोन के अंतर्गत ये आता है उत्तर पश्चिमोत्तर रेलवे। अब यहाँ पर जो फॉर्म स्टार्ट का डेट है वो 10 जनवरी 2023 रखा गया है। नोटिफिकेशन 30 तारीख को जारी हो चुका है, 10 जनवरी से इसमें ऑनलाइन फॉर्म भरा जाएगा। सारे जोनों में ऑनलाइन ही फॉर्म भरा जा रहा है। इसका लास्ट डेट है 10 फरवरी, मतलब एक महीने का समय है, आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और सीट की बात करेंगे तो 2026 टोटल रिक्रूटमेंट निकाली गई है नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे में। ये अलग था, ये अलग है, कंफ्यूज नहीं होइएगा। उसके बाद स्टेट बात करेंगे तो राजस्थान, मतलब जयपुर जोन है इसका, जयपुर डिपार्टमेंट में आपको ये पूरी भर्ती निकाली गई है। उधर आपको जो भी भर्ती होगी सब आपको इसी बोर्ड में आपको जाना पड़ेगा काम करने के लिए। तो जनरली हमारा कहना है कि अगर आप राजस्थान के हैं या फिर हरियाणा वगैरह के भी हैं तो आप वहाँ पर जा कर के काम कर सकते हैं, क्योंकि देखिए अप्रेंटिस में बहुत ज़्यादा सैलरी नहीं होती है, आठ हज़ार दस हज़ार रुपये की सैलरी होती है। अब इसी में ही आपको रहना, खाना पीना सारा कुछ मैनेज करना होता है, और कोई आपको हॉस्टल कैंटीन या फिर रहने का कोई सुविधा नहीं दी जाती है। तो इसमें आपको सब कुछ अपने से मैनेज करके चलना पड़ता है। अगर आप इतना में सूटेबल हैं तो आप ज़रूर फॉर्म को भरिए और दूसरे जोन में मत भरिए। <clears throat> उसके बाद बात करेंगे एजुकेशन की, वो यहाँ भी सेम है, और tenth plus ITI fifty percent tenth में होना चाहिए और आईटीआई पास होना चाहिए। टेंथ में अगर 50 परसेंट से ऊपर है तो आप इस फॉर्म को भरिए। और मेरिट पे ही सिलेक्शन होगा, कोई एग्जाम नहीं, कोई इंटरव्यू नहीं। एज की बात करेंगे तो यहाँ भी सेम है, 15 से 24 साल तक एज होना चाहिए। एज का कट ऑफ अगर बात करेंगे तो 10 फरवरी 2023, मतलब 10 फरवरी 2023 तक 15 साल से कम और, और नहीं होना चाहिए और 24 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, क्लियर हो चुका होगा। और यहाँ पे फॉर्म फी है जनरल ओबीसी के लिए सौ रुपये, एस सी एस टी और फीमेल के लिए जीरो रुपये। मतलब इन सब जोन में सब लगभग लगभग सभी जोनों में एक ही रहता है फॉर्म फी। जनरल ओबीसी को सौ सौ रुपये और जहाँ फीमेल वगैरह है एस सी एस टी उनको नहीं लगता है। तो ये अगर टोटल बात करेंगे तो लगभग लगभग छः हज़ार इधर निकल करके आया है और दो हज़ार कुछ सीट है जो आपको साउथ eastern railway में निकल करके आया है, खड़गपुर डिवीज़न में। तो लगभग लगभग अभी तक 8000 टोटल भर्तियां निकल करके अप्रेंटिसशिप की आ चुकी हैं, ठीक है। और सजेशन है मेरा, आप अपने जोन का इंतज़ार कीजिए। अगर आपके जोन में आ रही है भर्ती तो आप ज़रूर भरिएगा, क्योंकि आ, करना बहुत ज़रूरी है आज के समय में। अप्रेंटिसशिप बहुत इंपॉर्टेंट है। आ, सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट मैं आपको बता देता हूँ कि अप्रेंटिसशिप करने से क्या होता है कि आपका एक्सपीरियंस वो काउंट किया जा रहा है। अब बहुत सारी कंपनियां अप्रेंटिसशिप को एक्सपीरियंस के रूप में भी काउंट कर रही हैं कि हाँ, आपने एक्सपीरियंस में अगर किया हुआ है वर्क तो आपका वो चल जाएगा। ये सब चीज़ें आपको समझनी है। और railway में तो आपको इसमें बीस परसेंट आरक्षण दिया ही गया है। छोटा सा एक प्रयास था, वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर किसी नए वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।